नमस्कार मित्रों, हमारे महान सिख वीरों का इतिहास बताने वाली फिल्म मस्ताने को रिलीज हुए 10 दिन से भी अधिक का समय अब बीत चुका है और ये फिल्म हर बीतते दिन के साथ लगातार रिकॉर्ड तोड़ कमाई करती जा रही है। जनता ने अपार प्यार दिया है मस्ताने को और इसी प्यार के कारण आज मस्ताने 2023 में सर्वाधिक कमाई करने वाली पंजाबी फिल्मों की सूची में दूसरे नंबर पर आ गई है। ये देखिए, 2023 की सर्वाधिक कमाई करने वाली पंजाबी फिल्मों की सूची का ये विकिपीडिया पेज है और आप देख सकते हो कैरी ऑन जट्टा के बाद दूसरे नंबर पर आपको मस्ताने देखने को मिलेगी। मस्ताने का वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन अब 48 करोड़ रुपए से भी अधिक का हो चुका है, इसीलिए ये फिल्म अब दूसरे नंबर पर है और अभी तो फिल्म निश्चित ही और चलेगी। मित्रों, मस्ताने जैसी हमारा वास्तविक इतिहास हमारे सामने रखने वाली फिल्में जब सफलता प्राप्त करती हैं तो मुझे अति प्रसन्नता मिलती है और ये केवल मेरी प्रसन्नता का विषय नहीं है, बल्कि हर उस देशभक्त के लिए प्रसन्नता की बात है जो इस भारत भूमि से प्रेम करता है, क्योंकि ये वो फिल्में हैं जो हमारे सामने उन वीरों की सच्ची गौरव गाथा प्रस्तुत करती हैं जिन्होंने इस धरा की रक्षा के लिए अपने प्राणों तक को न्यौछावर किया है। पंजाब की पावन धरती से लेकर संपूर्ण भारतवर्ष के हर क्षेत्र में ऐसे अनेक वीर वीरांगनाओं ने जन्म लिया है जिन्होंने क्रूर विदेशी आक्रांताओं को मुंहतोड़ जवाब दिया है। भारत के प्रहरी बनकर अपने प्राणों के मूल्य पर भी प्रतिपल भारत की सीमाओं की रक्षा की है। आज इन महान वीरों का यह इतिहास स्वर्ण अक्षरों के साथ हमारी पाठ्य पुस्तकों में होना चाहिए था, ताकि बच्चे जो कि भारत का भविष्य हैं वो उनके बारे में जान सकें, कुछ सीख सकें। लेकिन दुर्भाग्यवश ऐसा नहीं है। हमारी किताबें तो आक्रांताओं के महिमा मंडन से भरी हुई हैं, उनमें इतनी जगह नहीं है कि हमारे वीरों के इतिहास को उचित स्थान दे पाएं। इसीलिए मस्ताने जैसी फिल्मों की आवश्यकता पड़ती है ताकि भारतवर्ष के महान वीरों का इतिहास भी जन-जन तक पहुंचाया जा सके, जिसे देखकर हम भारतीयों का हृदय गर्व से भर जाए। मैं मस्ताने, सूबेदार और चार साहिबजादे जैसी फिल्मों के निर्माताओं को हृदय से नमन करता हूं कि उन्होंने ऐसी फिल्में बनाई और वास्तव में आज भारत को इनके जैसे ही राष्ट्रवादी विचारधारा के फिल्म निर्माताओं की आवश्यकता है, ताकि वो लगातार ऐसी फिल्में बनाते रहें जिससे भारतीयों को अपनी मातृभूमि के प्रति, इस पावन भारत भूमि के प्रति अपने कर्तव्यों को लेकर प्रेरणा मिले।
यदि आप भी चाहते हैं कि मस्ताने जैसी फिल्में लगातार बनती रहें तो इन फिल्मों को देखकर इनका समर्थन कीजिए, ये आपका नैतिक कर्तव्य है। यदि अभी तक आपने मस्ताने नहीं देखी है तो अवश्य देखिए जाकर और अपने बच्चों को भी साथ ले जाइए। मित्रों, वीडियो अंत तक सुनने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय सियाराम, जय मां भारती।